हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के वीडियो में हम कुछ ऐसे लक्षणों के बारे में बात करने वाले हैं जो कि लड़का होने की ओर इशारा करते हैं। सो गाइस, ये जो जितने भी सिम्टम्स हैं जो मैं आप, आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाली हूँ, ये मेरे पर्सनल, पर्सनल एक्सपीरियंस पर आधारित हैं। साथ ही जिन्हें बेटा हुआ, मैंने आ, कई लोगों से मैं पूछती रहती हूँ, उन्होंने मुझे बताया उनमें भी ये सिम्टम थे जिन जिनको बेटा हुआ। लेकिन मज़ेदार बात तो ये है कि जिन्हें बेटी हुई ना, उनमें ये लक्षण नहीं देखे गए थे। अगर आप भी उनमें से एक हैं जिनमें ये लक्षण दिखाई देते हैं तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक और रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप लोग इन सिम्टम्स को देखकर हंड्रेड परसेंट श्योर मत हो जाइएगा, क्योंकि हो सकता है कि आप में ये लक्षण दिखाई दिए हों और आपको बेटी हुई हो, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करते हैं। सो गाइस, मैं क्लियरली बोल रही हूँ कि ये हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि ये मुझ में दिखाई दिए और जो मेरे पहचान की, मेरे रिलेशन में जितनी भी लेडीज़ हैं उनमें दिखाई दिए, तो ये ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आप में भी दिखाई देते हैं तो आपको भी बेटा होगा। हो सकता है कि आपको बेटी हो जाए। लेकिन दोस्तों, जो बुजुर्ग महिलाएं जो बताया करती थी ना, ये वही सिम्टम्स है जो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। अब उनकी बात माना कि हंड्रेड परसेंट सही नहीं होती है, लेकिन हम ये भी नहीं कह सकते कि ये हंड्रेड परसेंट गलत होती है, क्योंकि आ, उन्होंने कुछ तो देखा होगा, एक्सपीरियंस किया होगा, आखिर उन्हें इतने सालों का एक्सपीरियंस है। क्योंकि देखिए, अल्ट्रासाउंड में कोई भी हमें ये नहीं बताएगा कि बेटा है या फिर बेटी है, और अल्ट्रासाउंड में भी क्लियरली हमने हमें नहीं पता चलता। अगर डॉक्टर्स को देखना आता है, पर वो भी नाइन्टी परसेंट तक ही टेन, बिल्कुल ऐसा हंड्रेड परसेंट कोई भी नहीं बोल सकता कि होने वाला बच्चा क्या है, क्योंकि हमें हंड्रेड परसेंट तो तभी पता चलता है जब वो इस दुनिया में आ जाता है। तो ऐसा कोई भी तरीका नहीं है जिससे कि आप हंड्रेड परसेंट पता लगा सको। इसलिए इस वीडियो को प्लीज़ आप लोग एक उत्सुकता को कम करने के हिसाब से देखिएगा। अदरवाइज़ अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि ये सिम्टम्स अगर आप में दिखाई देते हैं तो होने वाला बच्चा बेटा ही होगा, तो प्लीज़ इसे स्किप करके आप लोग जा सकते हैं, क्योंकि ये ये जो जितने सिम्टम है ये मुझ में दिखाई दिए थे और मेरे पास कमेंट आते रहते हैं कि सिम्टम शेयर कीजिए, इसलिए मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करती रहती हूँ। तो चलिए जानते हैं वो पहला लक्षण। तो पहला लक्षण है दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपकी एड़ियाँ गुलाबी हो गई हों, है ना, मुलायम सी और गुलाबी हो गई हों, तो ऐसा माना जाता है कि होने वाला बच्चा एक बेटा होगा। तो गाइस, ये मेरे साथ बिल्कुल सही साबित हुआ था, तभी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और एड़ियों से जुड़ी एक और चीज़ है जो कि है दोस्तों, आपकी एड़ियों का फटना। ऐसा माना जाता है कि अगर आपकी गुलाबी एड़ियाँ हो तो भी लड़का होता है, और अगर आपकी एड़ियाँ फट रही हो एक पैर की, एक पैर की अगर एड़ियाँ फट रही हो आपकी, तो भी ये संकेत होता है लड़का होने का। क्योंकि ये मेरे साथ भी सही हुआ और भी मैंने चार पांच लेडीज़ में ये लक्षण देखा है, उनमें बिल्कुल सही पाया गया। तो देखिए, ज़रूरी नहीं कि एक ही टाइम पर दोनों सिम्टम मिल जाएं आपको, ऐसा कतई ज़रूरी नहीं होता है और ये पॉसिबल भी नहीं है, क्योंकि अगर आपकी एड़ियाँ फटेगी तो मुलायम कैसे होगी और गुलाबी कैसे होगी। तो इन दोनों में से अगर एक लक्षण भी आप में है तो ये इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है कि आपका होने वाला बच्चा एक बेटा होगा। फिर दोस्तों दूसरा लक्षण है आ, आपके निप्पल का कलर। निप्पल का अगर जो निप्पल के आउटसाइड का जो एरिया होता है, अगर वो आपका बहुत ज़्यादा ब्लैक हो गया हो, ऑलमोस्ट वो काला हो गया हो, एक होता है ब्राउन कलर का, भूरे रंग का, वैसा की बात मैं नहीं कर रही हूँ, वैसे तो सबका ही होता है, नॉर्मली भी वैसे ही होता है, लेकिन अगर आपका ऑलमोस्ट ब्लैक पड़ गया हो, वो ब्लैक ब्लैक हो गया हो, तो ऐसा माना जाता है कि होने वाला जो बच्चा है वो एक बेटा होगा। साथ ही अगर आपके निप्पल पे दाने आ गए हों जो कि उभरे हुए अलग से दिखाई दे रहे हों, छोटी-छोटी सी दाने दाने से हो गए हों, जैसे पिंपल्स होते हैं ना उस टाइप के अगर हो गए हों आपको, तो ये भी एक संकेत होता है लड़का होने का। फिर दोस्तों एक और सिम्टम है, अगर आपको सातवें आठवें महीने के दौरान अगर आपको वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम हो गई हो, वाइट डिस्चार्ज आपको अगर आ रहा है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, तो ये एक बहुत ज़्यादा सटीक लक्षण माना जाता है और ये मैं ये भी मैंने कई महिलाओं में देखा है। दोस्तों वाइट डिस्चार्ज का एक आ, एक कारण भी होता है आ, जो कि मैंने ऑलरेडी वीडियो में बताया है। अब वो मुझे वीडियो अच्छा अगर मुझसे होगा ना तो मैं पॉसिबल होगा तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है कि उसका आ, उसको मतलब साइंस क्या कहता है इस बारे में, तो उसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। तो उसका साइंटिफिक रीज़न वो होता है, लेकिन ऐसा कहा जाता है, जो बुज़ुर्ग महिलाओं का कहना होता है कि अगर आपको सातवें आठवें महीने में वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम हो रही हो तो ये लड़का होने का लक्षण होता है और ये मेरे अंदर भी था, इसलिए मैंने आप लोगों से शेयर किया। लेकिन इसका साइंटिफिक रीज़न मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, इसलिए आप लोगों को बार बार बोलती हूँ कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी तरह से मिल पाए, जिससे कि जितने भी ladka hone k lakshan होते हैं उनके बारे में सही जानकारी, सही नॉलेज आप, आप तक पहुँचे कि इसके पीछे रीज़न क्या होता है। तो गाइस चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं एक और लास्ट लक्षण की ओर। तो वो है दोस्तों, ये आप लोगों ने कई बार नोटिस किया होगा, जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो ये लगभग आठवें नौवें महीने में आपको ये लक्षण दिखाई देगा, जो कि है यूरिन को लेकर।
सॉरी, अगर आपको बार बार यूरिन की शिकायत होती है, अगर आपको बार बार यूरिन जाना पड़ता है बहुत ज़्यादा, अगर जैसे कि आप जैसे ही यूरिन के लिए जाती हैं और उसके बाद तो थोड़ी सी देर में ही आपको दोबारा यूरिन आता है, लेकिन आप जाती हैं वॉशरूम तो ज़्यादा आप नहीं डिस्कार्ड कर पाती है, बिकॉज़ आपको ऐसा फील होगा कि मुझे बार बार यूरिन आ रहा है, लेकिन एक्चुअल में वो यूरिन होता नहीं, यूरिन जैसी फीलिंग होती है बट यूरिन आपको होता नहीं। वो इसलिए होता है क्योंकि आपकी यूट्रस पे बच्चे का प्रेशर पड़ता है, उसी प्रेशर के कारण आपको जब हाँ, जब क्योंकि जो आपका एमनियोटिक फ्लूइड होगा, जो पानी की थैली होगी, उस पर भी प्रेशर पड़ता है, तो यूट्रस पे प्रेशर के कारण आपको ऐसा लगेगा बार बार कि आपको वॉशरूम जाना है, यूरिन पास करना है, पर आप कर नहीं पाएंगे क्योंकि इतना मतलब ड्रॉप बाय ड्रॉप निकलेगा पर निकलेगा ज़रूर। तो ये एक अगर आप में सिम्टम होता है तो ये भी एक लड़का होने का संकेत होता है और ये लक्षण भी मेरे अंदर था। फिर नेक्स्ट सिम्टम दोस्तों, ये मैंने अपनी तरफ से एक ऐड किया है, ये लक्षण बहुत है। अगर आप प्रेगनेंसी टाइम में ज़्यादा जल्दी जल्दी इमोशनल हो जाती हैं, किसी भी बात का बहुत जल्दी आपको बुरा लग जाता है, किसी की भी छोटी छोटी सी बात पे अगर आपको रोना आ जाता है और आप अपने बच्चे के बारे में बहुत ज़्यादा पजेसिव होती हैं, मतलब आपको जो चल रहा है ना, जो भी आपके सामने हो रहा है उस बारे में आप बहुत ज़्यादा सोचती हैं, बहुत ज़्यादा दिमाग पे हर एक बात को ले लेती हैं, तो ये एक लक्षण माना जाता है लड़का होने का। ये मुझे एक बूढ़ी दादी ने बताया था जब मैं प्रेग्नेंट थी, क्योंकि हमारे घर में बहुत ज़्यादा कलेश हुआ करता था उस टाइम पर, तो मुझे एक दादी ने बताया था कि तुम ज़्यादा दिमाग पे मत लिया करो। तो मैंने उनसे कहा कि मैं ना चाहते हुए भी दिमाग पे कोई भी बात चढ़ जाती है, तो उन्होंने कहा था कि बेटा, उन्होंने हंसकर बोला था, बेटा ये तो लड़का होने की निशानी होती है। अब ये नहीं पता इस बात में कितनी सच्चाई है, लेकिन उन्होंने मुझे बताया और मेरे साथ सही हुआ, इसलिए मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। सो गाइस, जितने भी लक्षण मैंने बताए ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस पर थे। इनमें से अगर कितने लक्षण आप में होते हैं वो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और किसी भी इस लक्षण को आप हंड्रेड परसेंट मत लीजिएगा, ये किसी पर वर्क करते हैं और किसी पे नहीं, लेकिन ये भी ज़रूरी नहीं कि किसी पर भी वर्क ना करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।